वो कांग्रेस पैसे देकर अखबारों में फर्जी लहर चलवा रही है।
विज्ञापन डलवा दो अखबार में, पता है आपको लाखों करोड़ों का खर्चा है। अखबारों में देखते हैं, टीवी पे देखते हैं, मोदी जी मोदी जी मोदी जी मोदी जी, ये।
900 चूहे खाकर बिल्ली हज को जली। तो क्या ऐसा ही कुछ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बयानों से साफ होता हुआ नजर आ रहा है? जैसा कि आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री की चाटुकारिता में, कथित तौर पर दलाली में गोदी मीडिया ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। लेकिन अब इसका हश्र ये हुआ है कि मोदी जी ने राजस्थान के चुनाव प्रचार में भरे मन से खड़े होकर मीडिया को बिकाऊ मीडिया बता दिया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कहना है कि ये मीडिया पैसे लेकर कांग्रेस की लहर चला रहा है। इतना ही नहीं, मोदी जी के बयान के साथ ही कांग्रेस की चुनाव आयोग से शिकायत तक की गई है। तो क्या कुछ हुआ है, कैसे प्रियंका गांधी ने कमान संभाली है, कैसे कथित तौर पर धज्जियां उड़ाकर रख दी हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पोल खुल गई है। आपको पूरी खबर दिखाएंगे, प्रियंका गांधी का बयान भी सुनाएंगे, लेकिन खबर में सबसे पहले मोदी जी का बयान सुनाते हैं। मोदी जी ने किस तरीके से अंदाज में क्या कुछ कहा है, मन से खड़े होकर बयान सुनिए।
मीडिया को दबा करके इनसे झूठी खबरें लेकर जुड़ी जो खबरें हैं वो छापो मत और झूठी खबरें छापो, ये खेल कर रहे हैं गहलोत जी। अरे जिनकी नैया को जनता ने डुबाने का ठान लिया है, वो कांग्रेस पैसे देकर अखबारों में फर्जी लहर चलवा रही है। और जादूगर साहब, आपका जादू आपकी काली कमाई के सच को दबा नहीं सकता है।
तो मोदी जी के पूरे बयान का मेन पॉइंट क्या है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कहना है कि मीडिया को दबाकर पैसे देकर झूठी लहर चलवा रही है कांग्रेस, काली कमाई के सच को दबाया नहीं जा सकता है। अब जब पांचों राज्यों के विधानसभा चुनाव के सर्वे, पोल, महापोल में भारतीय जनता पार्टी हार रही है, तो मोदी जी का कहना है कि पैसे देकर झूठी लहर चलवाई जा रही है। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दबे शब्दों में यहां तक कह जाते हैं कि मीडिया तो बिकाऊ है और ये पैसे देकर झूठी खबरें चलाता है। तो यहाँ पर इतना कहने भर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सवालों के घेरे में आ गए और पब्लिक भी कह रही है कि 900 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। तो ऐसा क्यों कहा जा रहा है, इसके लिए सबसे पहले आप खबर देखिए एबीपी की। देखिए, इसमें लिखा है कि 2019 लोकसभा चुनाव था दुनिया का सबसे महंगा चुनाव, इतने पैसे खर्च हुए थे कि आप पढ़कर चौंक जाएंगे। तो 2019 का जो लोकसभा चुनाव है वो सबसे महंगा चुनाव हुआ। पूरी दुनिया में सबसे महंगा चुनाव इसलिए हुआ क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने सबसे ज्यादा पैसे खर्च किए। तो क्या ये पैसे झूठी लहर चलाने के लिए खर्च किए गए थे?
सवाल खड़ा होता है, क्योंकि आगे क्या खबर में लिखा है, ध्यान से सुनिए। देखिए, खबर में लिखा है कि साल 2019 में राजनीतिक दलों ने चुनावी खर्च के पिछले सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए। इसमें बीजेपी ने कुल खर्च का आधा पैसा अकेले खर्च किया है। तो सबसे ज्यादा आधा पैसा जितना सारी पार्टियों ने किया है उतना पैसा अकेले भारतीय जनता पार्टी ने किया है। और बीजेपी ने कितना किया है आपको नहीं याद है तो वो भी दिखाती हूँ। आगे देखिए, इसमें खबर में लिखा हुआ है कि पिछले लोकसभा चुनाव 2019 के दौरान करीब 8 अरब डॉलर यानी पचपन हजार करोड़ रुपए खर्च किए गए। चारों तरफ जो मोदी जी मोदी जी चमकाए जा रहे थे, पेपर से लेकर पैम्पलेट पोस्टर में मोदी जी नजर आ रहे थे, उसका खर्च कहां से हुआ है आप देख सकते हैं। अब जब 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव में सरकार बनती हुई नजर नहीं आ रही तो मोदी जी सेल्फ गोल करते हुए कैसे मन से नजर आ रहे हैं, आप उनके बयान से अंदाजा लगा सकते हैं। आगे देखिए खबर में क्या लिखा है। इसमें लिखा है कि जिसके बाद इस चुनाव ने खर्च के मामले में दुनिया भर के देशों के सभी देशों के रिकॉर्ड तोड़कर रख दिए। ये खर्च 2016 के अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव से भी ज्यादा हुआ, जिसमें करीब 6.5 बिलियन डॉलर का खर्च हुआ था। तो अमेरिका सुपर पावर है, सबसे ज्यादा मजबूत है, वहां से ज्यादा भारत ने खर्च किया। और किसने खर्च किया? भारतीय जनता पार्टी ने खर्च किया। तो ये पैसा कहां खर्च किया गया, सवाल खड़ा होता है। और सिर्फ इतना नहीं है, 2019 लोकसभा चुनाव में नहीं, उसके बाद से भी ये खर्च लगातार जारी है। आप जानते हैं कैसे महिमा मंडन होता है, कैसे मोदी जी को विश्वगुरु बनाया जाता है, कैसे भाजपाई नेताओं से सवाल करने में एंकरों के गले सूख जाते हैं। ये ऐसे ही नहीं होता है, इसके पीछे करोड़ों की गाढ़ी कमाई खर्च की जा रही है, वो भी जनता का पैसा है, टैक्स पेयर्स का पैसा है। खबर एक और देखिए, खबर आप देखिए जनज्वार की। देखिए इसमें लिखा है कि मोदी सरकार ने प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के विज्ञापनों पर 3 साल में खर्च किए 1700 करोड़ रुपए। तो 1700 करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं, चुनावों में सबसे ज्यादा पैसे खर्च किए जा रहे हैं। फिर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं कि वो फकीर आदमी है। और इतना ही नहीं है, आपको जानकर हैरानी होगी कि आलम तो ये है भारतीय जनता पार्टी का कि कोरोना की वैक्सीन के लिए थैंक यू कहलवाने तक के लिए इन लोगों ने करोड़ों रुपए खर्च कर दिए। खबर आप देखिए बीबीसी की, देखिए इसमें लिखा है कि थैंक यू मोदी जी पर सरकार ने कितने करोड़ रुपए खर्च किए। तो आपको जगह जगह पेट्रोल पंप से लेकर सड़कों पर जो पोस्टर दिखाई दिए, कोविड की वैक्सीन के साथ जो मोदी जी की तस्वीर चमकाई गई, उस पर भी करोड़ों रुपए खर्च कर दिए गए। थैंक यू मोदी जी बोलने के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर दिए गए। अब ये पैसा रोजगार देने या फिर कि महंगाई को कम करने पर खर्च किया जाता तो जनता का कितना लाभ होता, आप समझ सकते हैं। फिलहाल इतना सब कुछ से भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है अभी मजा नहीं आ रहा है। ये लोग अपनी फजीहत करवाने पर खुद ही तुले हुए हैं। एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बयान है, वहीं दूसरी तरफ एक खबर है। सुनिए खबर आप देखिए न्यूज 24 की। देखिए इसमें लिखा है कि भाजपा ने चुनाव आयोग से की कांग्रेस की शिकायत। भाजपा ने आरोप लगाया है कि कांग्रेस अपने पक्ष में लहर करने के लिए समाचार के रूप में विज्ञापन दे रही है। तो कांग्रेस पेपर छपवा रही है, अखबारों में लहर चलवा रही है, कांग्रेस विज्ञापन के रूप में अपना प्रचार करवा रही है, ये शिकायत की जा रही है। मोदी जी का बयान तक सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। अब इसके बाद तो क्या ही कहा जाए, मतलब हद होती है बेशर्मी की भी। फिलहाल इस बयान के बाद और इस शिकायत के बाद प्रियंका गांधी ने मंच से खूब मजे लिए हैं। कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कथित तौर पर धज्जियां उड़ाकर रख दी है, क्या कुछ कहना है प्रियंका गांधी का, बयान सुनिए।
आज अगर मैं कह दूं कि भाई प्रियंका गांधी का पूरा एक पन्ने का विज्ञापन डलवा दो अखबार में, पता है आपको लाखों करोड़ों का खर्चा है, बहुत बड़ा खर्चा होता है। तो आप ये जो विज्ञापन देखते हैं, हर जगह मोदी जी, हर जगह मोदी जी, हर जगह अखबारों में देखते हैं, टीवी पे देखते हैं, मोदी जी, मोदी जी, मोदी जी, मोदी जी, ये मैं आपसे पूछना चाहती हूं कि अगर एक विज्ञापन के लिए लाख करोड़ रुपए लग जाते हैं तो ये जो सारे विज्ञापन हैं इनके पैसे कहां से आते हैं? कहां से आते हैं? मोदी जी, मोदी जी तो कहते हैं वो फकीर हैं, है ना? तो अगर वो फकीर हैं तो इनके कार्यकाल में भाजपा सबसे अमीर पार्टी कैसे बनी?
तो आपने देखा राजस्थान के चुनाव प्रचार में किस तरीके से प्रियंका गांधी ने मंच से खड़े होकर मोदी जी की कथित तौर पर लंका लगा दी है। प्रियंका गांधी का कहना है कि चारों तरफ टीवी पर मोदी जी, पोस्टर में मोदी जी, पेपर पर मोदी जी, ये जो दिखाई देते हैं इस पर लाखों करोड़ों रुपए खर्च होता है और अगर मैं चाहूं अपना विज्ञापन डलवाना चाहूं तो इस पर लाखों करोड़ रुपए खर्च होता है। मैं नहीं करती हूं, मैं नहीं करना चाहती हूं। इसके बावजूद जहां मोदी जी चारों तरफ चमक रहे हैं, इन सब के बावजूद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं कि वो फकीर आदमी है और अगर वो फकीर आदमी है तो मोदी जी के कार्यकाल में भारतीय जनता पार्टी सबसे अमीर पार्टी कैसे बन गई, सवाल खड़ा होता है। तो सवाल तो कई खड़े होते हैं। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने खुद के बयान से किस तरीके से सवालों के घेरे में आ गए हैं, आप अंदाजा लगा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस की शिकायत कर रही है। मोदी जी मंच से खड़े होकर कह रहे हैं कि करोड़ों रुपए देकर ये लोग कांग्रेस की लहर चलवा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ मोदी जी के ही करीबी रामदेव को लेकर क्या खबर निकलकर सामने आई है, वो भी ठीक एक दिन पहले, वो भी खबर दिखाती हूँ। खबर आप देखिए एनबीटी की। देखिए इसमें लिखा है कि बाबा रामदेव की पतंजलि को सुप्रीम कोर्ट ने दी चेतावनी, कहा लगाया जाएगा भारी जुर्माना। कहा गया है भारी जुर्माना लगाया जाएगा, करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा क्योंकि तुम भ्रामक विज्ञापन चलाते हो। अब ये मोदी जी के करीबी हैं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कुछ बोला नहीं जा रहा, लेकिन हाँ कांग्रेस है या फिर कि राहुल गांधी है या फिर कि प्रियंका गांधी है या फिर कि अशोक गहलोत है, तो कैसे भारतीय जनता पार्टी शिकायत से लेकर मंच पर मोदी जी छाती ठोक कर बयान दे रहे हैं, आप समझ सकते हैं। अब इन बयानों से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से राजस्थान के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की जो बौखलाहट है वो साफ निकलकर सामने आ रही है। अब मोदी जी के इस बयान पर और जिस तरीके से प्रियंका गांधी ने जवाब दिया है उस पर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब पर दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे 4 पीएम। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।